घर में अगर कोई सब्जी ना हो और आप इसे बना सकते हैं बिना बेसन के, बिना सूजी के, ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। ना ही हमने इसमें आलू का यूज़ किया है, कोई भी सब्जी यूज़ नहीं की है। तो ये है सोयाबीन के कोफ्ते जो बहुत ही बढ़िया बनते हैं। आप इसको एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा।
नमस्कार दोस्तों, मैं Sushma, आपका sushma ki rasoi में स्वागत कर।
तो यहाँ मैंने लिया था दो पैकेट सोया चंक्स लिए थे, जिनको मैंने बॉईल कर लिया और इस तरह से इसका सारा पानी निचोड़ दिया। तो इस तरह से आप बॉईल करके इसका सारा पानी निचोड़ लें। और यहाँ मैंने लिया है, यहाँ मैंने लिया है तीन हरी मिर्च ली है, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे जिसको बारीक काट लिया है, आधा इंच अदरक है और थोड़े से यहाँ पे लहसुन है दस से बारह और थोड़े से धनिया पत्ती हैं। तो इन्हीं के साथ हम यहाँ पे इनको पीसेंगे। तो दो बार मैं पीसूँगी क्योंकि सोयाबीन जो है वो ज़्यादा है, तो दो बार मैं इनको मैं पीसूँगी। तो पहले मैं सोयाबीन डाल दे रही हूँ मिक्सी के जार में। आप इसको स्टार्टर के तौर पे भी खा सकते हैं, अगर आप ग्रेवी नहीं लगा रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं ये स्टार्टर के तौर पे भी। तो पहले मैंने यहाँ पे धनिया डाल दिया और मिर्ची को यहाँ पे मैं तोड़ के डाल दे रही हूँ। अदरक डाल देंगे, प्याज डाल देंगे इसमें, लहसुन भी डाल देंगे और इनको पीस लेंगे। तो दो बार में मैं करके पीसूँगी। तो यहाँ मैंने देखिए सारा पीस लिया है सोयाबीन और एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें कुछ हम मसाले मिलाएंगे। तो यहाँ मैं मिला रही हूँ हाफ टी स्पून यहाँ पे मिला रही हूँ हल्दी पाउडर, नमक मिलाएंगे यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार। तो स्वाद के अनुसार मैंने यहाँ पे नमक मिला लिया है। और यहाँ मिला रही हूँ मैं एक छोटा कटोरी यहाँ पे मिला रही हूँ बेसन। तो बेसन यहाँ पे इतना मिलाना है कि जब हम इसको बाइंड करें तो ये बाइंड हो जाए। तो यहाँ पे मैं ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लें इसको और ये एक डो की फॉर्म में आ जाएगा मिक्स होने के बाद। अगर आपका जो मिक्सचर है वो थोड़ा पतला हो रहा है तो आप बेसन डाल सकते हैं इसमें और थोड़ा। तो मिक्सचर यहाँ पे तैयार है और अब हाथ को तेल से ग्रीस कर लेंगे और अब पेड़े बनाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ मैं इस तरह से इसको रोल करके बना रही हूँ, आप गोल भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे रोल करके हम सारे इसी तरीके से बना लेंगे। आपको जो शेप पसंद है आप वो शेप दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप रोल कर लें। हाथ में तेल लगा लेंगे तो ये चिपकेगा नहीं और बहुत आसानी से बन जाएगा। तो सारे मैं इसी तरीके से यहाँ पे बना के तैयार करूँगी। तो यहाँ देखिए मैंने सारे बना के तैयार कर लिए हैं। चलिए इनको करते हैं फ्राई। तेल यहाँ पे मैंने गरम कर लिया है, तेल मीडियम हॉट होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं डाल लूँगी एक एक करके और एक अच्छा सा कलर आने तक इनको हम फ्राई कर लेंगे।
तो मीडियम फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है हमें। और ये देखिए कितने बढ़िया से ये फ्राई हो चुके हैं। अगर आपके कोफ्ते तलने के वक्त बिखर रहे हैं तो आप उनमें थोड़ा सा बेसन और डाल लें। तो यहाँ देखिए मैंने इनको निकाल लिया है और इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारे फ्राई करके निकाल लूँगी। अब जो तेल बच गया है उसी तेल में लगभग दो बड़े चम्मच के करीब तेल बचा हुआ है। इसे मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ का प्याज का पेस्ट मैं यहाँ पे डाल रही हूँ और इसको हम यहाँ पे अच्छे से पहले एक मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे, ताकि प्याज भी थोड़ा सा भुन जाए। तो यहाँ पे मैं इसको एक मिनट के लिए भून लेती हूँ और इसके साथ अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एक टेबल स्पून यहाँ पे डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे अदरक लहसुन के पेस्ट को भी भून लें ताकि इसका कच्चापन भी निकल जाए। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून डाल रही हूँ यहाँ पे हल्दी पाउडर, वन टीस्पून डाल रही हूँ यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून यहाँ पे धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और यहाँ पे डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का टमाटर है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसको मैं ढक के पकाऊंगी जब तक मसाला अच्छे से पक ना जाए या फिर तेल ना छोड़ दे मसाला। तो यहाँ देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है। तो एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और टमाटर को आप चाहें तो पीस के भी डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ पानी। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, थिक या पतली, तो गाढ़ी या पतली आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पे मैं एक गिलास से करीब पानी डाल रही हूँ। तो अब इसको ढक के बॉयल आने का इंतज़ार करेंगे। तो देखिए बॉयल आ चुका है। फ्लेम को कर देंगे स्लो और यहाँ पे अब जो हमने कोफ्ते बना के रखे थे वो मैं सारे इसमें डाल दूँगी। अब इसको हम पाँच मिनट ढक के पका लेंगे लो फ्लेम पे। पाँच मिनट हो गया है, चलिए देखते हैं। तो ये देखिए कोफ्ते जो हैं वो थोड़े से फूल गए हैं। अब इसमें डाल रही हूँ मैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पे हमारी सब्जी जो है बनके तैयार है। चलिए सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ मैं देखिए सर्व कर रही हूँ और ये कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। अगर आपके घर में कोई सब्ज़ी नहीं है तो आप इसे फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं। स्नैक्स के तौर पे भी इसको खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताएं। Thank you.